Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं FOOD DEPARTMENT की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल है, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंटली आपकी ये गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, बेस्ट सैलरी आपको पे की जा रही है। सो, कौन कौन सी वैकेंसीज के लिए ये नोटिफिकेशन आ गया है, किस तरीके से अप्लाई करना है, कैसे आपकी इसमें सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है, क्या आपकी सैलरी रहने वाली है, हर चीज़ को हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना। प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके आपको बताने वाली हूँ किस तरीके से आपको इन वैकेंसीज के लिए स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना होगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी Official Website W W W dot Clori dot com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे ना तो आपको फर्स्ट नंबर पे हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए बात करेंगे FOOD DEPARTMENT की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, कौन सी वैकेंसीज आउट की गई हैं, कैसे आपकी इसमें सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है, हर चीज़ को डिटेल में कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। बात करें हम FOOD DEPARTMENT की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं, इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें टाइप ऑफ जॉब की, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी क्लियर किया, ये आपकी परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे सैलरी की बात करें, बेस्ट सैलरी आपको पे की जा रही है और ये जो हायरिंग है ना, एज अ फ्रेशर आपकी इसमें हायरिंग होने वाली है और डायरेक्टली ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से अपडेट आ रहा है। सो आपकी ये परमानेंट जॉब रहने वाली है, वो भी गवर्नमेंट, ठीक है। सैलरी की बात करें तो लेवल 12 के अकॉर्डिंग भी सैलरी आपकी रहने वाली है, जो कि आपकी अप टू 78,800 इन हैंड रहने वाली है। सो काफ़ी सारे कैंडिडेट आप में से इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें ये कौन सी पोजीशन के लिए ये अपडेट है, ये फूड सेफ्टी ऑफिसर की वैकेंसीज का अपडेट आ चुका है। बहुत सारे कैंडिडेट के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि फूड सेफ्टी ऑफिसर की वैकेंसीज कब आएंगी, तो फाइनली नोटिफिकेशन आ चुका है। नेक्स्ट अगर बात करें इसमें फ़ी की, अगर जनरल कैंडिडेट है उनके लिए 350 एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है और अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए भी 350 एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है। इसी के साथ ओबीसी।
और बीसी कैंडिडेट के लिए 250 एप्लीकेशन फ़ी है जो आपको ऑनलाइन ही पे करनी होगी। Debit card, credit card, net banking से आप कर सकते हैं। जब मैं आपको बताऊंगी ना अप्लाई कैसे करना है, तब आपको बताऊंगी फ़ी कैसे पे करनी है, क्योंकि कैटेगरी की कोई भी हो सबके लिए फ़ी तो है, ठीक है। उसके बाद S C, S T, physically handicap candidate के लिए 150 फ़ी रहने वाली है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें एज लिमिट की, सबसे पहले इसमें मिनिमम एज की बात करें तो आपकी 18 है, आप अप्लाई कीजिए। मैक्सिमम 40 है, आप अप्लाई कर सकते हैं। प्लस आपको रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है, जिसमें नॉर्मली ओबीसी को 3 साल का ही होता है, एस सी एस टी को 5 साल का एंड अदर्स को एज पर नॉर्म्स इसमें रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। सो, काफ़ी कैंडिडेट आप में से इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई लिंक भी एक्टिविटीज़ के लिए किया जा चुका है। आगे मैं आपको प्रॉपर स्क्रीन पर चलकर बताने वाली हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। उससे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज की, 200 वैकेंसीज आउट हुई हैं। सिलेक्शन की बात करें तो इसमें आपकी 3 स्टेजेस सिलेक्शन होने वाली है, जिसमें आपका पहले प्री एग्जाम हो सकता है, मेन्स हो सकता है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबिलिटी की, जिन भी कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन या मास्टर्स की हुई है तो आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने भी रेलेवेंट डिसिप्लिन में पास आउट की हुई है। अब इसके लिए अप्लाई कैसे करना है वो समझना जरूरी है, तो इसके लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, इस तरीके का आप देख भी पा रहे हैं। अब लास्ट में जब आप जाएंगे ना, आपको रिक्वायर्ड लिंक में लिंक मिल जाते हैं। फर्स्ट आपको मिलेगा नोटिफिकेशन पीडीएफ का, सेकंड आपको मिल जाता है अप्लाई ऑनलाइन का। नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, ऑफ कोर्स आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, पीडीएफ आपके सामने डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगी। एंड सेकंड लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे अप्लाई ऑनलाइन के लिए, तो ये इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे राइट हैंड साइड में सिर्फ आपको देखना है, आपको यहाँ पे लॉगिन करना है, अपना यूज़र नेम पासवर्ड मेंशन करके कैप्चा डालकर लॉगिन हो जाना है। लेकिन आप लॉगिन कब करेंगे, अगर आपने सेल्फ रजिस्टर किया हुआ है। मैं हमेशा आपको बताती हूँ, आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सेल्फ रजिस्ट्रेशन मस्ट होती है। जैसे कि ये राइट हैंड साइड में आपको ऑप्शन मिल रही है रजिस्ट्रेशन के लिए, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर करना होगा, जहाँ पे अपना नेम मेंशन करना है, कॉन्टैक्ट नंबर, क्वालिफिकेशन क्या है, अभी आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी मेंशन करनी है, contact number, alternate contact number, ठीक है। अब यहाँ पे ये यूज़र नेम पासवर्ड आपका रहने वाला है, वो आपकी ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आप यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड की ऑप्शन आएगी और, अ, यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड की भी ऑप्शन आने वाली है। तो जो आपने क्रिएट पे क्लिक किया वही कंफर्म पे आपको क्लिक करके आगे बढ़ जाना है, बस आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब जो आपने ईमेल आईडी वहाँ मेंशन की वो यहाँ पे लॉगिन के लिए मेंशन करेंगे, पासवर्ड मेंशन करेंगे, जो भी कैप्चा कोड आपके सामने होगा उसको आप मेंशन करके लॉगिन हो जाएंगे। अब लॉगिन आप हो गए, अब आपको अप्लाई करना है, पोस्ट सेलेक्ट करनी होगी, आपका नेम मेंशन करना होगा, कॉन्टैक्ट नंबर, फादर नेम, क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, एड्रेस आपका क्या है, परमानेंट एड्रेस क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस क्या है, क्या क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट आपकी क्या है, कैटेगरी कौन सी है, जो जो चीज़ें आप देख पा रहे हैं वो एज it is आपको फिल करते जाना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका रहेगा एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट का, जो मैंने आपको अलग अलग कैटेगरी वाइज बताई है, वो पे करके आपको बस सबमिट कर देना है।
उसके बाद आपका सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा, आपको डिपार्टमेंट की तरफ से कंफर्मेशन भी आ जाएगी और फिर प्रिंट आउट आपको जरूर लेकर रख लेना है फ्यूचर रेफरेंस के लिए। जो जो स्टेप मैंने आपको बताया वैसे ही अप्लाई करेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ गई है। आप अपने क्वालिफिकेशन, सिटी, डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी Official Website W W W dot Clori dot com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। सो, इसके अलावा चैनल पर वीडियोस अपलोडेड है, चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना अगर पहली बार आए हैं। आप नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.